बड़ी खबर बिहार के बाहुबली सांसद रहे शहबुदीन के बैटे को राजस्थान में गिरिफ़तार किया गया उसामा शहाब मोतिहारी में गोली कान के बाद से ही फरार चल रहा था उसामा पर एक जमीन बिवाद में मोतिहारी में कारबाइन बंदूख से गोली चलाने और जैसी भी से दिवार तोड़ने के आरोप में केस तर्च किया गया था इसके बाद से ही वो फरार चल रहा था बिहार के बहुबली सांसत है शाहब उद्दीन के बेटे उसामा शाहब को रजस्तान में गिरफतार किया गया शाहब उद्दीन के बेटे की गिरफतारी को लेकर एक पॉलस अधिकारी ने कहा कि बोर उसांसद के बेटे उसामा शाहब और उसके दो दोस्तों को कोटा जिले में उस वक्त पकड़ा गया जो एक कार में यात्रा कर रहे दे उसामा शहाब और उसके दोस्त सैफ वाग वसीम उम्र 30-35 वर्स के बीच है संदिक दिपाया गया जिसके बाद राम गंच मंडी इलाके में एक पॉलस्ट चेकोस्ट से पहले उसे गिरफतार कर लिया गया तो आपको बता दें बड़ी खबर आ रही है जिहां बिहार के बहुबली सांसद रहे श्याबुदिन के बेटे उसामा शहाब को राजस्तान में गिरफतार किया गया है ठाना प्रुभारी ने कहा है कि तीनों लोग से पूस्ताश की जा रही है और उन्हें मंगलवार को कोड़ में पेश किया जाएगा उन्होंने बताया है कि तीनोंने कहा कि वो दिल्ली में रेस्टर गाड़ी से गोआ यात्रा कर रहे थे पुलिस उनके दावे की पुस्ती कर रही है तो आपको बता दें बिहार में अपराद राजस्तान में गिरफतारी शाबुदीन के वेटे उसामा के अरस्ट होने की पूरी कहानी बिहार के बाहुबली सांसत रहे शाबुदीन के वेटे को रजस्तान में गिरफतार किया गया उसामा शहाब मोतिहारी में गोली कान के बासे फरार चल रहा था उसामा पर एक जमेद बिवाद में मोतिहारे में कारबाइन बंदोक से गोली चलाने और जैसी भी से दिवार तोड़ने क्या रोप में के तर्श किया गया था इसके बाद से ही वो फरार चल रहा था बिहार के बाववली सांसे तरह शाबुदीन की वेडियो उसामा शाहब को राजस्थान में किरफतार किया गया दिख्षांस एडू टेक लाया है दिख्षांस डिजिटल क्लास दिख्षांस डिजिटल क्लास का उपयोग कर शात्र बना सकते हैं पढ़ाई को बेहद आसान और मज़ेदार दिख्षांस डिजिटल क्लास को स्कूल में बैट कर देखना है तो पेन ड्राइब और स्मार्ट टीवी बनेगा सही माध्यम चलिए अब ये भी जानते हैं कि दिख्षांस डिजिटल क्लास का फ्री स्ट्रक्चर क्या होगा अगर आपको डेमो करना है तो उसके लिए आप दिख्षांस डिजिटल क्लास के यूटूब चैनल को विजिट कर सकते हैं हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब और फेस्बुक पेज को लाइक करना ना भूले धन्यवाद